और यहाँ पर लिखा हुआ है 34:5 में, जिन्होंने उनकी ओर देखा उन्होंने ज्योति पाई और उनका मुंह कभी काला ना होगा। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह में सचमुच आने के बाद, सचमुच परमेश्वर को रियली परमेश्वर के पास आने के बाद कोई ऐसा व्यक्ति का मुंह काला नहीं होगा, उसका मुंह प्रकाशित होगा। ग्लोरी, परमेश्वर का महिमा, उसका तेज, परमेश्वर का तेज उसका अंदर से प्रकट होगा, रिफ्लेक्ट करेगा। Hallelujah, praise the Lord. बच्चे लोग खेलने के लिए, हम लोग भी बचपन में करता था, सूरज के पास लेके आईना, आईना को रखता है ना, तो वो सूरज इसमें, सूरज की रोशनी इसमें मारेगा तो दूसरे के चेहरे पर ऐसे मारेगा। <laughs> हमारा अपार्टमेंट का बगल में दूसरा एक अपार्टमेंट है, वहाँ पर एक लड़का है, छोटा लड़का है, इसका काम यही है। तो मुझे नहीं मालूम था, दो तीन बार हमको रिफ्लेक्शन, हम जब किचन में चले आता है कभी-कभी, तो वहाँ से रिफ्लेक्शन मेरे आंखों में मारता है। हम समझिए ये कोई है ऐसा बच्चा, चला के उसको पकड़ना है सोच करके सेकेंडली हम ऐसे देखते रहा कहाँ से आता। देखा तो देखा तो ये छोटे से एक राउंड वाला शायद एगो आईना वहाँ पर रख करके खिड़की के एकदम कॉर्नर से टिश ऐसे करके मार रहा है एक लड़का। हमको देखा तो तुरंत वो दौड़ा अंदर। तो उसका हॉबी है, मजा आता है। वो कहाँ से ये रिफ्लेक्शन लिया है मेरे मुंह पर मारने के लिए? सूरज की रोशनी से। तो सेम वे परमेश्वर को आप देखेंगे तो आपका अंदर से किरणें बाहर निकलेगा, रोशनी, रिफ्लेक्शंस। वही है ये वचन। भजन संहिता 34:5 वो आईना का तरह है, जिन्होंने उसकी ओर देखा उन्होंने ज्योति पाई और उसका मुंह कभी काला ना होगा। हालेलुया। और ये रिफ्लेक्ट करेगा परमेश्वर का पास। यदि आप सचमुच जाएंगे, उसको उपस्थिति में रियली आप प्रार्थना करने का स्वभाव आपका अंदर है, आप सचमुच पर्सनल प्रेयर करता है, परमेश्वर के वचन में सचमुच आप भरने का स्वभाव है और प्रभु को उपस्थिति में बैठने का आनंद रोज आपको रियली मिलता है, उसका पवित्र आत्मा का शक्ति हमारा अंदर आ जाता है। और ये पवित्र आत्मा का शक्ति जब आता है तो आपका चेहरा तेज से भरेगा। आपका आंखों से, आपका बोलने से, आपका चेहरे से एक अलग फ्रेशनेस दिखाई पड़ेगा, एक अलग ग्लैमर आपके चेहरे से दिखाई पड़ेगा। This is fact. मैं विश्वास करता हूं परमेश्वर का हर एक दासों के चेहरे से यह रिफ्लेक्शन आता है। मुझे मजा आता है जो अभिषिक्त दासों को चेहरा में देखने के लिए, क्योंकि मैं प्रभु को देखता हूं उनके चेहरे में। यो स्त्री हो या पुरुष हो, उसके चेहरे से रोशनी निकलता है, इसका आंखों से शक्ति निकलता है, उसका एक एक शब्द में से शक्ति निकलता है, क्योंकि जो वो बोलता है उससे ज़्यादा उसको चेहरे से निकलता है। बोलने के समय कुछ शब्द केवल निकलता है, परंतु उसका फेस का एक्सप्रेशन उससे महान होता है। इसलिए ऐसे देखने से बढ़कर कभी-कभी ऐसे फील करता है वीडियो में, क्योंकि क्लोजअप शॉट्स होता है। जो भी प्रभु का दास प्रभु का वचन बोलता है, चेहरा इतना क्लोज में वीडियो लेता है, इसलिए उसका आंखों के अंदर से, उसके चेहरे से जो रिफ्लेक्शन पवित्र आत्मा का निकलता है, सीधा सीधे वीडियो में आता है। उसमें पावर ज़्यादा है। ऑडियंस में कभी भी ऐसे बैठकर नहीं देख पाएंगे। उसका आंखों को देखने के समय में लगता है कि इतना गहरा, उतना ही गहरा कुएं में जैसे आप देखता है, वैसे ही है परमेश्वर का अभिषिक्त लोगों का आंखों को देखने के समय। इसका अंदर में जो खजाना जो बाहर निकल रहा है, कितना डेप्थ है हम उसको नाप नहीं पा रहा है। उसका, उसका, उसका अंदर का जो, उसका आंखों के पीछे जो खाई है, जो गहरापन है, ये नाप नहीं पा रहा है। उस, उस नदी से निकलता है जीवन जल का, उस नदी से वो रिफ्लेक्शन आता है जीवन जल परमेश्वर का सिंहासन से। इसलिए हम नाप नहीं पा रहा उसका शक्ति को। उसका आंखों से निकलता है, उसके शब्दों से निकलता है। जिस परमेश्वर का दास का अंदर अभिषेक है और वो जब बोलेगा तो लोगों को सांत्वना मिलता है। उसका शब्द के कारण का कारण नहीं, उसका ज्ञान के कारण नहीं, उसका अंदर जो पानी है उस पानी का कारण है, जीवन जल की नदी। और ये पावर उसका जब आते हैं तो वो फ्लो करता है फाइव इंद्रियों के द्वारा, फाइव सेंसेस के द्वारा आपका अंदर बाहर से शक्ति आते हैं। तो सेम थिंग, आप परमेश्वर के सामने बैठ करके प्रार्थना करता है, उस समय ये फाइव सेंसेस प्रभु का अभिषेक से भर जाता है।
अब भर जाने के बाद वहाँ ठहरे हुए, ठहरते हुए नहीं रहेगा। वो सेम थिंग जितना आपने स्टोर किया है पावर, वो वहाँ रहेगा नहीं, क्योंकि यीशु ने कहा जॉन चैप्टर 7 वर्स 38 में, 37 एंड 38 में उसने कहा, जो मुझ पर विश्वास करते हैं उसके हृदय में से संजीवन जल की नदियाँ बह निकलेगी। संजीवन जल की नदियाँ उसके दिल में होगा, ऐसे नहीं बोला, संजीवन जल की नदियाँ उसके दिल में से, हृदय से बह निकलेगी, ओवरफ्लो, उसका अंदर से बाहर निकलेगा। ये संजीवन जल की नदियाँ यदि बाहर निकलेगा तो उसका स्रोत परमेश्वर है, और ये नदी बाहर निकलता है, ये ठहरते हुए हमारे दिल में नहीं रहेगा। ये आप जब स्पर्श करेंगे तो दूसरों के जीवन में चले जाएगा। कितना सेंसेस है, कितना इंद्रिया है हमारे लिए? 5 इंद्रिया है। एक इंद्रिया आंख, दूसरा मुंह, तीसरा कान, पांचवा स्पर्श करने का इंद्रिया। शरीर में जहां जहां स्किन है, स्पर्श करने का शक्ति इसके अंदर होता है। तो ये स-, आप पूछेंगे कि क्या इसका कोई काम होता है परमेश्वर के राज में? आप सोचेंगे परमेश्वर का ठीक है आवाज़ सुनना काफ़ी होता होगा, परमेश्वर को देखना भी काफ़ी होता होगा, और ये त्वचा का क्या काम है या नाक का काम है? यस, हम आज हायर स्टडी में नहीं जाएंगे। जब हायर स्टडी में जाएंगे तो आपको पता चलेगा ये 5 सेंसेस परमेश्वर का महिमा को रिफ्लेक्ट करता है। जब आप इसको ऑपोजिट जाएंगे तो 5 सेंसेस से आपका अंदर डर्टीनेस, गंदगी, अपवित्रताएं आते हैं। जब आप यीशु मसीह को स्वीकार करता है, पवित्र आत्मा से भरता है, फिर आप परमेश्वर का अभिषेक और शक्ति से रोज चला दिया जाता है, तो आपका अंदर जीवन जल के नदियों का शक्ति अर्थात पवित्र आत्मा का शक्ति आपका अंदर आकर के ठहरता नहीं है, ये फ्लो करता है। इसलिए आप जब स्पर्श करेगा दूसरों को आशीष मिलेगा। चंगाई के लिए प्रार्थना करना जरूरी नहीं है, छूने से ही चंगाई मिलेगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई आपसे चंगाई के लिए प्रार्थना करे, कोई किसी के लिए आप शांति के लिए प्रार्थना करने की ज़रूरत नहीं, आपसे बात करने से वो शांति पाता है। जो व्यभिचार से फंसे हुए, व्यभिचार में फंसे हुए, व्यभिचार के आसक्ति, अपटाइट, तो व्यभिचार का मन, व्यभिचारी मन, व्यभिचार करने का मोह या व्यभिचार से, अ, व्यभिचार का शक्ति से, वे-, व्यभिचारी सोच विचार से भरे हुए मन, उसका स्पिरिट, उसकी आत्मा व्यभिचार करने का लालच अंदर में सोच और विचारों से भरे हुए रहता है।
भले करता नहीं है लेकिन मन में ये, ये शक्ति उसको का-, उसको अंडर कंट्रोल कर रहा है। वो व्यक्ति का आँखों से ही पता चलेगा इसका अंदर कौन सा स्पिरिट है। कि सब लोग नहीं, सबको नहीं पता चलेगा जिसका अंदर पवित्र आत्मा है। वो व्यक्ति एक कॉमन पीपल, कॉमन व्यक्ति को देखने से वो इंटरप्रेट करेगा ये व्यक्ति किस आत्मा से प्रभावित है। उसका आँखों से हम उसका रिजल्ट देंगे, उसका मुँह से रिजल्ट देंगे। आधा घंटा बैठने का उतना भी जरूरत नहीं होता है, वो उसका फ्लो के अनुसार है। हम उस व्यक्ति का बॉन्डेज को लिख सकता है जिसका अंदर पवित्र आत्मा का अभिषेक ऑलवेज रहता है, भरा हुआ है। तो ये जो शक्ति है आपका अंदर, जो परमेश्वर का शक्ति, हम लोग ये भजन संहिता 34 उसका 5 के इंटरप्रिटेशन आपको दे रहा है। जिन्होंने उनकी ओर देखा उन्होंने ज्योति पाई और उनका मुँह कभी काला ना होगा। हालेलुया। जिन्होंने उनकी ओर देखा, किनकी ओर? परमेश्वर की ओर, परमेश्वर की ओर। परमेश्वर ही सारे भलाइयों का स्रोत है। हम भलाई कर सकता है परंतु स्रोत परमेश्वर है। सारे भलाइयों का स्रोत परमेश्वर। परमेश्वर को और देखने से क्या होता है? ज्योति मुझे मिलता है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। जैसे आप आईना को देखिएगा, आईना को सोचिएगा, एज इट इज आईना, आप परमेश्वर को और देखेंगे, उस रोशनी आपके अंदर पड़ेगा और वो रोशनी सामने वाले के चेहरे पे रिफ्लेक्ट करेगा। दैट इज गॉड। ऐसे नहीं होता है तो उसका मतलब परमेश्वर के और हम लोग नहीं देख रहा है, मसीह लोग नहीं देख रहा है। हमारे देश में, हमारे समाज में परमेश्वर का आशीषों को देने के लिए मैं और आप काफी हैं। यदि सचमुच मसीह लोग इस रीति से भजन संहिता 34 उसका 5 के अनुसार रियली उनको देखता है परमेश्वर का और, तो उस आईने का तरह रिफ्लेक्शन देश में फ्लो करेगा, परंतु देखता नहीं है।